नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज हम अभ्यास करेंगे अपने चैप्टर फोर्थ कार्बन एवं उसके यौगिक के कुछ पिछले वर्षों के प्रश्नों का, जो कि कुछ वर्षों से विभिन्न बोर्ड परीक्षाओं में लगातार पूछे जा रहे हैं। ये प्रश्न आपके आने वाले पेपर्स में भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट और उपयोगी साबित हो सकते हैं। तो इनको आपने बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है और अपनी नोटबुक में सॉल्व करते रहना है साथ ही साथ। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है, अपमार्जक पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो आपको अपमार्जक के बारे में कुछ याद आया कि हम लोग साबुन के बजाय अपमार्जकों का प्रयोग क्यों करते हैं कपड़े वगैरह धोने के लिए? क्योंकि ये कठोर जल के साथ क्या होते हैं, प्रभावी होते हैं, है ना? क्योंकि हम लोगों ने देखा था कि जो साबुन होता है वह कठोर जल के साथ घुलने पर झाग नहीं देता है, है ना? और साथ ही साथ एक अघुलनशील पदार्थ या स्कम का निर्माण कर देता है, जिससे कपड़े और भी गंदे हो जाते हैं और वो साफ नहीं होता है। तो अपमार्जक ऐसा नहीं करता है, ये कठोर जल के साथ भी झाग देता है और इसीलिए शैम्पू या फिर जो कपड़े वगैरह धोने के साबुन होते हैं या डिटर्जेंट होते हैं उनको अपमार्जकों के प्रयोग के द्वारा बनाया जाता है। तो देखिए, आप लोग अपमार्जक की परिभाषा में लिख सकते हैं कि लंबी कार्बन श्रृंखला युक्त सल्फोनिक अम्ल के सोडियम लवणों को अपमार्जक बोला जाता है। इसके साथ साथ आप लोग उदाहरण भी लिखकर आएंगे। तो उदाहरण में आप लोग लिख सकते हैं सोडियम लॉरिल सल्फेट का।
हमने क्या लिख दिया? सोडियम लॉरिल सल्फेट, ठीक है। इसका सूत्र भी मैं आप लोगों को लिखाऊँगी। इसको समझिए जरा आप लोग कि अपमार्जक किससे बन रहे हैं? लंबी कार्बन श्रृंखला। एक लंबी कार्बन श्रृंखला हमको चाहिए। तो देखिए यहाँ पर कार्बन आपको कितने सारे कार्बन के परमाणु मिलकर एक श्रृंखला का निर्माण कर रहे हैं, ठीक है। और लंबी कार्बन श्रृंखला युक्त सल्फोनिक अम्ल के सोडियम लवण, ये देखिए SO3 O negative Na positive, ये हो गया आपका सोडियम लॉरिल सल्फेट। और ये उदाहरण है अपमार्जक का। तो पेपर में संक्षिप्त टिप्पणी लिखने के लिए अगर आएगी तो आप लोग ये परिभाषा लिख सकते हो। साथ ही साथ ये भी लिख सकते हो कि जो अपमार्जक होते हैं वे कठोर जल के साथ प्रभावी होते हैं, उनके साथ में झाग बनाते हैं और स्कम टाइप के या फिर अघुलनशील पदार्थ का निर्माण नहीं करते हैं। इसीलिए इनका प्रयोग शैम्पू इत्यादि या कपड़े धोने के साबुन इत्यादि बनाने के लिए किया जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, समजातीय श्रेणी क्या है? उदाहरण देकर समझाइए। दो नंबर में पूछा गया प्रश्न है, समजातीय अर्थात जिसकी समान जाति हो ऐसी कोई श्रेणी। अब बात चल रही है कार्बन एवं उसके यौगिकों की, तो उसी से संबंधित होगा। तो देखिए, यौगिकों की ऐसी श्रेणी जिनके रासायनिक सूत्रों में समानता हो समजातीय श्रेणी कहलाती है। या फिर आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि यौगिकों की ऐसी श्रेणी जिसमें जो हाइड्रोजन होता है ना, उसको समान प्रकार के प्रकार्यात्मक समूह के द्वारा जब विस्थापित या प्रतिस्थापित करके एक श्रेणी निर्मित होती है, उसी को हम समजातीय श्रेणी कह सकते हैं। जैसे कि हमने अल्कोहल श्रृंखला का उदाहरण देखा था, आप लोगों को याद होगा, है ना। अभी हम लोग इसके उदाहरण में ले लेते हैं एल्केन की समजातीय श्रेणी का उदाहरण। तो एल्केन की आप एक श्रेणी निर्मित कीजिए। एल्केन का जो सामान्य सूत्र होता है वह क्या होता है? C N H two N plus two, ठीक है। तो इसकी जो श्रेणी बनती है या समजातीय श्रेणी जो निर्मित होगी वह क्या-क्या हो जाएगी? मीथेन, मीथेन का सूत्र क्या होता है? अणुसूत्र सी एच फोर, ठीक है। एथेन, एथेन का सूत्र क्या हो जाएगा? सी टू एच सिक्स, ठीक है। प्रोपेन, प्रोपेन का सूत्र क्या हो जाएगा? सी थ्री एच एट, ठीक है। ब्यूटेन, ब्यूटेन का सूत्र क्या हो जाएगा? सी फोर एच टेन। और इसी प्रकार से आगे बढ़ते रहेंगे, पेंटेन, हेक्सेन, ठीक है। इस तरीके से ये श्रेणी चलती रहेगी। तो इनके जो रासायनिक गुणधर्म होते हैं उनमें काफी समानता पाई जाती है, इसीलिए ये क्या कहलाते हैं? समजातीय श्रेणी। जैसे कि जब आप इनके अणु सूत्रों या रासायनिक सूत्रों के मध्य का अंतर देखोगे ना, तो ये आपको प्राप्त होगा सी एच टू, ठीक है।
इसी प्रकार से जब आप इनके आणविक द्रव्यमानों के मध्य अंतर देखोगे तो आपको चौदह इकाई का अंतर मालूम पड़ेगा। तो ये इस प्रकार से समान होते हैं और इसी प्रकार से एक समजातीय श्रेणी का उदाहरण बनते हैं। इसमें अगर आपको ये नहीं समझ में आया तो हम लोग एक और उदाहरण ले सकते हैं। हम लोग एक प्रकार्यात्मक समूह से बनने वाली श्रेणी का उदाहरण लेते हैं। चलिए अल्कोहल का उदाहरण ले लेते हैं। अल्कोहल ग्रुप क्या होता है? हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित करके OH ग्रुप जुड़ जाता है, है ना? तो इससे जो श्रेणी बनेगी वह किस प्रकार की बनेगी? देखिए ये क्या बन जाएगा, मीथेन था, मीथेन में से एक हाइड्रोजन प्रतिस्थापित हो गया, यानी कि क्या बन गया CH3OH, ये क्या बन गया मेथेनॉल। या फिर इसको हम एक और नाम बोल सकते हैं, आप लोगों को याद है हम लोगों ने एल्काइल समूह पढ़ा था, है ना? तब हमने क्या देखा था, एल्केन में से एक हाइड्रोजन को अगर माइनस कर दिया जाए तो एल्काइल या एल्किल समूह बन जाता है, है ना? तो हम इसको बोल सकते हैं मेथिल अल्कोहल, ठीक है। तो ये बन गया हमारा मेथेनॉल। दूसरा बनाइए, दूसरा क्या हो जाएगा C two H five O H, ये हो गया हमारा एथेनॉल, ठीक है। उसी प्रकार से प्रोपेनॉल कैसे बनाएंगे, C three H seven O H, ये हो गया हमारा प्रोपेनॉल, ठीक है। और इसी प्रकार से ये श्रेणी चलती जाएगी, ब्यूटेनॉल, पेंटेनॉल, ठीक है, इस प्रकार से श्रेणी चलती जाएगी और इन सभी के रासायनिक गुणधर्मों में अत्यधिक समानता पाई जाती है, इसीलिए ये समजातीय श्रेणी के उदाहरण होते हैं। लेकिन याद रखना है, समान प्रकार्यात्मक समूह के द्वारा प्रतिस्थापित किए हुए होने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने एक तरफ अल्कोहल लिया, मेथेनॉल ले लिया और यहाँ पर आप एथेनॉल ले लो, आप कीटोन ग्रुप, तो वो फिर समजातीय श्रेणी के उदाहरण नहीं होंगे। समजातीय श्रेणी का अर्थ है जिसमें समान प्रकार्यात्मक समूह जुड़ा हो या फिर जिनके अणुसूत्र या कुछ सामान्य सूत्र हो, ठीक है, जैसे एल्केन के होते हैं, एल्कीन के होते हैं, एल्काइन के होते हैं, इस प्रकार से, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बताइए। ये सब के सब एक एक नंबर के हैं, ठीक है। तो देखिए एक एक करके हम इन्हें सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम NH3 यानी कि अमोनिया के लिए इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाते हैं। देखिए नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक होता है सात, ठीक है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना हो जाएगा, दो कॉमा पांच, ठीक है। हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक होता है एक, है ना, तो इसका तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी एक ही रहेगा, इसके के कक्षक में केवल एक ही इलेक्ट्रॉन है। इसे अपना संयोजकता कोश पूर्ण करने के लिए बस एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है, क्योंकि के कोश में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, ठीक है। तो देखिए नाइट्रोजन के कितने परमाणु हैं, एक परमाणु है।
और हाइड्रोजन के कितने परमाणु हैं? तीन परमाणु हैं, एक, दो और तीन। अब नाइट्रोजन के बाहरी कोश में पाँच इलेक्ट्रॉन हैं, है ना? इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है इसको तीन इलेक्ट्रॉनों की और आवश्यकता है ताकि ये अपना अष्टक पूर्ण कर सके। हो गए पाँच इलेक्ट्रॉन। वहीं हाइड्रोजन के पास में क्या है? एक एक इलेक्ट्रॉन है और इनको एक एक इलेक्ट्रॉन और चाहिए अपना संयोजकता कोश पूर्ण करने के लिए, ठीक है? तो अब ये क्या करेगा? ये जो नाइट्रोजन है वह इन तीनों हाइड्रोजन के परमाणुओं से एक एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेगा, ठीक है? तो इसने क्या किया? इसने इनसे एक एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिया। अब इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? पाँच तो थे ही, छह सात आठ, ठीक है? अब लिए हैं तो क्योंकि सहसंयोजी बंध बनना है तो ये क्या करेगा? एक एक इलेक्ट्रॉन देगा भी, क्योंकि हाइड्रोजन को भी तो अपनी संयोजकता संतुष्ट करनी है, है ना? तो हाइड्रोजन का ये वाला परमाणु ये वाला इलेक्ट्रॉन ले लेता है, ये वाला परमाणु ये वाला इलेक्ट्रॉन ले लेता है और ये वाला परमाणु ये वाला इलेक्ट्रॉन ले लेता है। तो इस प्रकार से बन गई अमोनिया यानी कि NH3 की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना। अब दूसरा देखते हैं इसमें, दूसरा है हाइड्रोजन सल्फाइड, ठीक है? जो सल्फर होता है इसका परमाणु क्रमांक होता है 16। तो सल्फर का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह कितना हो जाएगा? दो आठ छह, ठीक है? वहीं जो हाइड्रोजन होता है इसका परमाणु क्रमांक तो आपको पता ही है, इसका परमाणु क्रमांक एक होता है तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी इसका एक ही रह जाएगा, ठीक है? अब आप देखिए सल्फर के बाह्यतम कोश में छह इलेक्ट्रॉन हैं, इसे अपनी संयोजकता संतुष्ट करने के लिए दो और इलेक्ट्रॉनों की आवश्यकता है, ठीक है? और हाइड्रोजन का तो केवल के कोश है जिसमें अधिकतम दो ही इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, तो ये क्या करेगा? हाइड्रोजन तो एक एक ही इलेक्ट्रॉन ले लेगा। अब देखिए हाइड्रोजन के कितने परमाणु हैं? दो परमाणु हैं, और सल्फर का कितना परमाणु है? एक ही परमाणु है। तो आप समझ रहे हैं अब ये क्या करेगा सल्फर? सल्फर के पास है छह, एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक है, इलेक्ट्रॉन, और हाइड्रोजन के पास में है एक एक इलेक्ट्रॉन। अब दो हाइड्रोजन परमाणु है तो दोनों से एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी कर लेगा कुछ इस प्रकार से, ठीक है। हाइड्रोजन ने इस प्रकार से ले लिए इलेक्ट्रॉन और सल्फर ने इस प्रकार से इलेक्ट्रॉन्स ले लिए, और ये बन गई आपकी हाइड्रोजन सल्फाइड की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, ये है फ्लोरीन F2, फ्लोरीन अणु, ठीक है। तो जो फ्लोरीन होता है इसका परमाणु क्रमांक होता है नौ और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा दो कॉमा सात। तो इसको अपना संयोजकता कोश पूर्ण करने के लिए केवल एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। ये क्या करेगा, दो फ्लोरीन के परमाणु हैं, ठीक है, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है बाह्यतम कोश में, एक दो तीन चार पाँच छह सात, इसके पास भी एक दो तीन चार पाँच छह सात, तो एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी ये कर लेंगे कुछ इस प्रकार से, ठीक है।
तो इस प्रकार की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना फ्लोरीन अणु के लिए बन गई। इतना समझ गए आप लोग? अब आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न कार्बन यौगिकों का नामकरण कीजिए। तो यौगिकों का नामकरण करते हुए सबसे पहली चीज हम क्या देखते हैं? कार्बन परमाणुओं की संख्या। कितने कार्बन परमाणु हैं? एक, दो, दो ही तो कार्बन परमाणु है, है ना। और साथ ही साथ कौन सा प्रकार्यात्मक समूह जुड़ा हुआ है? ओ एच। ओ एच कौन सा होता है? अल्कोहल, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा? दो कार्बन परमाणु का क्या मतलब है? दो कार्बन परमाणु का मतलब होता है एथ, है ना। और यहाँ पर जुड़ा हुआ है ऑल ग्रुप, ठीक है। तो ये क्या बन गया? एथेनॉल। समझ गए इतना? दूसरे वाला देखिए, दूसरे वाले में कौन सा ग्रुप जुड़ा हुआ है? यही तो ग्रुप है, है ना, C double bond O H. ये कौन सा ग्रुप होता है? एल्डिहाइड ग्रुप होता है। यहाँ पर कार्बन परमाणुओं की कितनी संख्या है? दो ही तो है, ठीक है। तो इसका मतलब इसका क्या नाम हो गया? एल्डिहाइड ग्रुप जहां पर जुड़ा होता है वहां पर हम अनुलग्न के रूप में क्या लगाते हैं? एल या अल, ठीक है। और दो कार्बन परमाणु है, यानी कि क्या बन गया? एथेनल, या फिर एथेनल भी बोल सकते हैं, एथेनल ही बोलिए क्योंकि फिर ये कंफ्यूजन हो जाएगा ऑल के साथ में, ठीक है। तो ये एल्डिहाइड ग्रुप था, दो कार्बन परमाणु थे, ये बन गया एथेनल, और ये दो कार्बन परमाणु थे, यहाँ पर अल्कोहल ग्रुप था, तो ये बन गया एथेनॉल। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्टरीकरण क्या है, रासायनिक समीकरण सहित समझाइए। दो नंबर का प्रश्न है। तो देखिए, जब एथेनॉइक अम्ल किसी अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में एथेनॉल से क्रिया करता है तो वह उत्पाद के रूप में एस्टर का निर्माण करता है, और इसी प्रक्रिया को या इसी अभिक्रिया को हम एस्टरीकरण अभिक्रिया बोलते हैं। इसके लिए हमने एक रासायनिक समीकरण भी लिखनी है। तो बताइए एथेनॉइक अम्ल क्या होता है? एथेनॉइक अम्ल होगा C H three C O O H, है ना, दो कार्बन परमाणु और कार्बोक्सिलिक अम्ल वाला ग्रुप जुड़ा हुआ है, है ना। तो ये बन गया एथेनॉइक अम्ल। इसकी क्रिया होगी एथेनॉल के साथ में, यानी कि C H three C H two O H, यही तो होता है एथेनॉल, ठीक है। और क्रिया किसकी उपस्थिति में करानी है? अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति। उत्प्रेरक क्या होते हैं? जो अभिक्रिया को तो प्रभावित नहीं करते हैं लेकिन उसकी दर को परिवर्तित कर देते हैं, कम या ज्यादा कर देते हैं, ठीक है। तो जब इन दोनों ने अभिक्रिया की, एथेनॉइक अम्ल और एथेनॉल ने, तो ये कुछ इस प्रकार का उत्पाद निर्मित कर देते हैं और साथ ही साथ उत्पाद में जल भी निर्मित हो जाता है। आप इस समीकरण को समझे क्या हुआ इसमें। देखिए क्या हुआ इसमें, ये तो था सी एच थ्री, ठीक है, C double bond O O H, यही तो था, सेम टू सेम। ये होता है एथेनॉइक अम्ल। इसकी क्रिया हो गई C H three C H two O H के साथ में, तो C H three C H two तो हम ऐसे लिख लेते हैं और ओ एच, ठीक है। और इन्होंने अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में क्या बना दिया, एस्टर का निर्माण कर दिया। तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ ना, H2O तो अलग से निकल जाएगी। H2O किस प्रकार से निकलेगी, देखिए OH और H, ठीक है, इनको अलग से निकाल दीजिए। तो अब आपके पास में क्या बच रहा है, आपके पास में बस इतना ही तो बच रहा है, C H three C double bond O O, और यहाँ पर क्या बच रहा है, C H three C H two, यही तो बन रहा है यहाँ पर। क्या बन गया इससे, इससे बन गया C H three C double bond O O C H two, ये देखिए सी एच टू और सी एच थ्री, ठीक है, प्लस एच टू ओ। तो इनके नाम भी आप लोग साथ ही साथ लिख दीजिएगा। देखिए ये क्या था, एथेनॉइक अम्ल, ठीक है, C H three C O O H है ना, और C H three C H two O H ये क्या है, ये है एथेनॉल, ठीक है। अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में इन्होंने क्रिया की और निर्मित कर दिया एस्टर, और यही अभिक्रिया या यही प्रक्रिया एस्टरीकरण अभिक्रिया कहलाती है। समझ गए आप लोग। अब आगे बढ़ते हैं। तो देखिए अगला प्रश्न है, एक अधातु X दो भिन्न रूपों Y तथा Z में रहता है। इसको साथ ही साथ करते भी जाते हैं। देखिए एक अधातु है X, ठीक है, ये दो भिन्न भिन्न रूपों यानी कि एक रूप है इसका Y और इसका दूसरा रूप है Z, ठीक है, इसमें पाया जाता है। Y एक कठोरतम प्राकृतिक पदार्थ है। थोड़ा बहुत समझ में तो आपको आ रहा होगा, कठोरतम प्राकृतिक पदार्थ कौन से वाला है, Y, ठीक है। और जो Z है वह विद्युत का अच्छा चालक है। देखिए अधातु का गुण है, अधातु के भिन्न रूप का एक उदाहरण है, फिर भी विद्युत का अच्छा चालक है। ऐसा कौन सा पदार्थ होता है, याद आ रहा है कुछ? तो देखिए हम लोगों ने कार्बन एवं उसके यौगिक में पढ़ा था कि कार्बन के बहुत से अपर रूप होते हैं, लेकिन हीरा और ग्रेफाइट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं, तो उनसे हर साल क्वेश्चन तो पूछा ही जाता है। तो इसमें इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया है। कार्बन क्या है यहाँ पर, X है, ठीक है, जो कि एक अधातु है। इसका एक रूप है Y, जो कि क्या है, कठोरतम प्राकृतिक पदार्थ कौन सा होता है, हीरा, ठीक है। दूसरा इसका रूप है Z, जो कि विद्युत का अच्छा चालक है। तो याद करिए हमने एक अधातु के अपवाद में क्या पढ़ा था, ग्रेफाइट, है ना, जो कि विद्युत का सुचालक होता है अधातु होते हुए भी।
तो जो ये X है, ये कार्बन है और इसके दो अपर रूप हीरा और ग्रेफाइट हैं, है ना? तो यहाँ पर जो Y नाम दिया गया है वह हीरे का प्रतीक है और जो Z नाम दिया गया है वह ग्रेफाइट का प्रतीक है। तो देखिए तीन नंबर का क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है और आपको तीन मार्क्स इसमें मिल जाएंगे। तो समझ गए आप लोग इतना। आज हम इतने ही प्रश्नों का अभ्यास करते हैं, फिर हम अगले लेक्चर में कुछ और प्रश्नों को हल करेंगे। इतना आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए और इनका रिवीजन करते रहिए।